Hello friends, welcome to side effect channel. अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो for the development and social sector program के लिए। तो आज एक नए यूनिवर्सिटी के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में, तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। तो AZIM PREMJI UNIVERSITY जो कि बेंगलुरु में है और ये अजीम प्रेमजी की यूनिवर्सिटी है जो चेयरमैन ऑफ विप्रो लिमिटेड के चेयरमैन है और अजीम प्रेमजी फाउंडेशन इनको फंड देता है AZIM PREMJI UNIVERSITY को। तो आज कुछ इनके कोर्सेज के बारे में बात करेंगे और कौन से अप्लाई कर सकते हो, अभी भी जिसको अप्लाई कर सकते हो, और नेक्स्ट जो 2020 बैच चलेगा जिसमें टीस भी इंक्लूडेड है, AZIM PREMJI UNIVERSITY भी इंक्लूडेड है, एनआईआरडी है, तो सारे का एक साथ प्रिपरेशन होगा टाटा धन एकेडमी का फॉर द 2020। जितने भी बैच चलेंगे एक साथ ही रहेंगे। तो इनमें AZIM PREMJI UNIVERSITY भी इंक्लूड कर दिया हूँ मैं। तो आने वाले के लिए सभी को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आपको सारा अपडेट मिलता रहे और प्रिपरेशन हो जाए आपकी। तो सबसे पहले एक एक कोर्स के बारे में बात करेंगे, उससे पहले मैं एक और इंफॉर्मेशन देना चाहता हूँ आपको कि एमए इन इकोनॉमिक्स में अगर आप इंटरेस्टेड हो तो अभी भी आप अप्लाई कर सकते हो। लास्ट डेट है 23 अप्रैल 2019, तो लास्ट डेट अभी भी है 23 अप्रैल। तो 23 अप्रैल तक अप्लाई कर सकते हो MA in economics for the 2019 to 2021 batch के लिए। बाकी सबका एप्लीकेशन प्रोसेस ओवर हो चुका है, इंटरव्यू भी हो चुका है, तो दिस ईयर आप ये सब कोर्सेज में अप्लाई नहीं कर सकते हो। लेकिन इसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में इंफॉर्मेशन जरूर दूंगा। जो आने वाले जो 2020 के जो स्टूडेंट्स होंगे वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और थोड़ा इन्फॉर्मेशन भी दे देता हूँ इस, इन चारों कोर्सेज के बारे में। तो एमए इन एजुकेशन, जैसा कि टीस में भी ये होता है ये प्रोग्राम, अजीम प्रेमजी में भी होते हैं। एमए इन डेवलपमेंट ये भी टीस में प्रोग्राम होता है और इस यूनिवर्सिटी में भी होती है। पब्लिक पॉलिसी एंड गवर्नेंस ये भी टीस में होती है। और मास्टर ऑफ लॉ जो एलएलएम है वो 1 ईयर का कोर्सेस है, वो अजीम प्रेमजी में होती है। तो इसके बारे में बात, बात करूँ, दोनों की कॉमन है सिलेबस, जीके आती है, मैथ्स, रीजनिंग, इंग्लिश, तो सेम सिलेबस है। तो एम ए इन एडुकेशन बहुत अच्छी प्रोग्राम है। जो एम ए इन डेवलपमेंट अगर आप टीस में भी अप्लाई कर रहे हो Tata institute of social science में तो इसमें भी अप्लाई आप ज़रूर करना। अगर आपको अच्छी बात है तो दोनों में किसी में से एक में भी आपको कॉलेज में एडमिशन मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है तो नेक्स्ट ईयर के लिए तैयार रहो। और ये सारे कोर्सेज बहुत ही इंपॉर्टेंट है। M A in education M A in development M A in public policy and governance और मास्टर ऑफ़ लॉ तो ये सारे की एलिजिबिलिटी है एम ए के लिए। ये आपको बैचलर डिग्री होना चाहिए, इसमें कोई परसेंटेज लिमिटेड नहीं है कि सिक्सटी परसेंट आपका ग्रेजुएशन में होना चाहिए, ऐसा कुछ इंफॉर्मेशन नहीं है। और एलिजिबिलिटी सिंपल ग्रेजुएट चाहिए बस, और कुछ एक्सपीरियंस भी नहीं चाहिए। मास्टर ऑफ़ लॉ के लिए लॉ डिग्री होनी चाहिए बस। तो सिंपल से प्रोसेस है और परसेंटेज कुछ ज़रूरी नहीं है। और इनका सिलेक्शन का प्रोसेस होता है, एक एंट्रेंस टेस्ट होती है और एक पर्सनल इंटरव्यू, और फिर आपका सिलेक्शन हो जाता है। इसमें ना जीडी होती है ना एसे राइटिंग होती है। एसे राइटिंग होती है लेकिन वो एग्जामिनेशन में ही ले लिया जाता है। इंटरव्यू के टाइम कुछ नहीं होता, इंटरव्यू के टाइम केवल पर्सनल इंटरव्यू होता है और एसे जो लिखा जाता है वो एग्जामिनेशन जो आपके होंगे उसी के टाइम आपको ऐसे लिखा लिया जाएगा। तो यही इनका SELECTION PROCESS रहा। और मेरा मकसद था अभी इस वीडियो को बनाना क्योंकि एम ए इन इकोनॉमिक्स में अभी भी आप अप्लाई कर सकते हो। 23 अप्रैल लास्ट डेट है तो अप्लाई कर देना। और PLACEMENT की बात करूँ तो करीब 2.5 टू 3.5 लाख की पैकेज रहती है। तो PLACEMENT अच्छी है कंपेयर करें तो अदर कॉलेजेस से, और 2.5 टू 3.5 की लाख की पैकेज मिल जाएगी आपको अगर आप एडमिशन लेते हो और अच्छी PLACEMENT पाते हो तो। तो पैकेज के बारे में भी मैंने बता दिया। आने वाले वीडियो में आपको कंपनी के भी डिटेल्स दे दूंगा, एनजीओ जो जो आते हैं सारे इन्फॉर्मेशन आते रहेंगे, उसके लिए सब्सक्राइब कर लेना। और इसका, इसके साथ टीस की भी प्रिपरेशन होती रहेगी, AZIM PREMJI UNIVERSITY भी प्रिपरेशन होगी, क्योंकि सब सिमिलर कोर्सेस है और सिमिलर ही सिलेबस है, तो एक साथ दोनों को पढ़ते रहेंगे। तो ओके फ्रेंड्स, thank you. इसी तरह आपके लिए मैं इंपॉर्टेंट वीडियो लाते रहूँगा।